हेलो स्टूडेंट्स, I hope आप सभी बढ़िया होंगे। AKTU के बी फार्मा के सभी स्टूडेंट इस खबर को ध्यान में रखेंगे। बहुत बड़ी खबर है आप सभी के लिए, जिनका भी किसी भी सब्जेक्ट में बैक लगा हुआ है, अभी तक आपका बैक पेपर का रिजल्ट नहीं आया है, आपको बैक क्लियर करना है तो ध्यान दीजिए, खबर आपके लिए है, आपके हित की खबर है। अगर इस चीज को आप ध्यान में नहीं रखते हैं तो आप आगे फंसने वाले हैं, आप प्रमोट नहीं होंगे अपने नेक्स्ट सेमेस्टर में। इस चीज का आप ख्याल रखें। विषय क्या है अपने इस खबर का, इस चीज को हम पहले ध्यान में रखते हैं। सत्र 2021-22 एवं 22-23 में प्रवेश लेने वाले बी फार्मा के ऐसे छात्र, यह खबर टोटली बी फार्मा के जो छात्र हैं उन्हीं के लिए, जिनका भी एडमिशन 2021-22 में हुआ यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस में या फिर किसी भी एफिलिएटेड कॉलेज में बी फार्मा में उनका एडमिशन हुआ 21-22 में या फिर 22-23 में प्रवेश लेने वाले बी फार्मा के ऐसे छात्र जिसके सत्र 2022-23 की सम सेमेस्टर की प्रथम एवं द्वितीय वर्ष के कैरी ओवर परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो सके। जो भी छात्र सेम सेमेस्टर के साथ जो उनकी कैरी ओवर की परीक्षा हुई, चाहे वो प्रथम वर्ष के रहे हो यानी कि फर्स्ट ईयर स्टूडेंट रहे हो या द्वितीय वर्ष के यानी कि सेकंड ईयर स्टूडेंट रहे हो, तो सम्मिलित नहीं हो सके तथा परीक्षा परिणाम का जो स्टेटस है वह यदि एनपीटीवाई या एनपीएफवाई है तब भी के छात्र छात्राओं को अपने कैरी ओवर विषयों के फॉर्म भरे जाने के संबंध में तथा परीक्षा शुल्क जमा कराए जाने के संबंध में यह आपकी खबर है कि आपको अब क्या है कि आपका पोर्टल ओपन किया जा रहा है, आपके परीक्षा फॉर्म को भरे जाने और साथ में शुल्क को आप जमा करें। बात आती है इस खबर को विस्तृत रूप से हम अपने जानने के लिए, तो जो विस्तृत रूप से आपकी बात है वह क्या है, क्या हुआ छात्रों के साथ, उसको आपको ध्यान में रखना है। उपरोक्त विषय के संदर्भ में अवगत कराना है कि सत्र 2022-23 में कतिपय कारणवश विषम सेमेस्टर की परीक्षाओं के साथ कराए गए बी फार्मा प्रथम एवं द्वितीय वर्ष के कैरी ओवर परीक्षाओं के परीक्षाफल विलंब होने से घोषित होने के कारण 21-22 एवं 22-23 में जिन छात्रों ने प्रवेश लिया उनका क्या हुआ, उनका रिजल्ट नहीं आया। कारणवश क्या हुआ कि उनका जो परीक्षा परिणाम था वह नहीं आ सका। बी फार्मा प्रथम या द्वितीय वर्ष के जो कैरी ओवर परीक्षाओं का जो परीक्षा फल था, रिजल्ट आपका जो था, जो आपने कैरी ओवर फॉर्म फिलअप किया था, उसका रिजल्ट नहीं आ सका। उसके बाद क्या है, इसमें खबर क्या है, छात्र जो है कैरी ओवर परीक्षा में या फिर प्रतिभाग नहीं कर सके। इस कारणवश उन छात्रों का जो रिजल्ट स्टेटस है, यदि आपके स्टेटस में एनपीटीवाई या एनपीएफवाई शो हो रहा है, 2023-24 का जो अभी रिजल्ट आपका हाल फिलहाल में आया है, जब आप लॉगिन करते हैं तो ये चीज आपका शो हो रहा था। छात्र के हितों को ध्यान में रखते हुए माननीय कुलपति महोदय द्वारा दिनांक 2/12/2023 को विश्वविद्यालय के बी फार्म कोर्स संचालित करने वाले सभी संस्थाओं के निदेशकों, प्राचार्यों से ऑनलाइन बैठक कर इस विषय पर गहन चर्चा की गई। चर्चा में निदेशकों और प्राचार्यों द्वारा प्राप्त सुझावों पर विश्वविद्यालय की 78वीं बैठक में लिए गए निर्णय अनुसार छात्र हित में ऐसे सभी छात्रों को सशर्त पांचवें एवं सातवें सेमेस्टर में प्रोविजनली प्रमोट किया जाता है। ठीक है, जो भी छात्र हैं जिनका भी ये रिजल्ट शो हो रहा है एनपीटीवाई या एनपीएफवाई, जो कि पहले पांचवें और सातवें सेमेस्टर में आप नहीं जा सकते थे जब तक आपका ये कैरी ओवर वाला रिजल्ट नहीं क्लियर होता था, लेकिन आपको प्रोविजनली क्या है कि प्रमोट किया जा रहा है पांचवें और सातवें सेमेस्टर के लिए।
एवं कैरी ओवर परीक्षाओं में बैठने हेतु अवसर अवसर आपको प्रदान किया जा रहा है। अगर ये छात्र अपना बैकलॉग क्लियर या पास कर लेंगे तो इन्हें छठवें और आठवें सेमेस्टर में प्रवेश दिया जाएगा, अन्यथा नहीं। यदि छात्र प्रथम अथवा द्वितीय वर्ष की कैरी ओवर विषय या बैकलॉग क्लियर नहीं कर पाते हैं तो वे क्या होंगे, छठवें एवं आठवें सेमेस्टर में प्रवेश उनको नहीं दिया जाएगा। ध्यान दीजिएगा, आपको अपना रिजल्ट यहां पर अपना जो कैरी ओवर विषय है आप पांचवें और सातवें सेमेस्टर के लिए प्रमोट किए जा रहे हैं, लेकिन यदि आपका पांचवें और सातवें सेमेस्टर तक आपका ये बैकलॉग नहीं क्लियर होता है तो आपको छठवें और आठवें सेमेस्टर में जो प्रवेश देना है वह नहीं हो पाएगा। इस चीज को आप ध्यान रखें। उनके पांचवें और सातवें सेमेस्टर का परीक्षा परिणाम लंबित रखा जाएगा, इस चीज को आप ध्यान देंगे। फिर उसके बाद जो आगे की बात दी गई है, परीक्षा फॉर्म को आपको कैसे फिल करना है, कब फिल करना है, मैंने अभी आपको यहां पर थोड़ा सा बताया भी था, यहां पर मैं एक बार फिर से क्लियर करता हूं। उपरोक्त के दृष्टिगत ऐसे सभी छात्र या छात्राओं का उपरोक्त शर्तों के अधीन तथा विश्वविद्यालय के नियमानुसार दिनांक 27 दिसंबर 2023 तक परीक्षा फॉर्म भरे जाने तथा निर्धारित शुल्क जमा करने हेतु ERP portal खोल दिया गया। यानी कि 27 दिसंबर तक आप सभी अपने परीक्षा फॉर्म फिल कर सकते हैं अपने इन कैरी ओवर विषयों के लिए और सभी चीजों के लिए। और उसके बाद क्या है कि निर्धारित शुल्क जमा करने के लिए भी आप यहां पर अपना पेमेंट वगैरह सारी चीजें कर सकते हैं। अतः आपसे अनुरोध है कि अपने संस्थान में अध्ययनरत स्नातक एवं परास्नातक के छात्र छात्राओं को उपरोक्त के संबंध में सूचित करते हुए संबंधित छात्रों से तत्काल समयानुसार परीक्षा फॉर्म भरवाने एवं परीक्षा शुल्क जमा करवाने का कष्ट करें। तो इस चीज का आप ध्यान रखें कि 27 तारीख तक आप लोग क्या कर पाएंगे, अपनी परीक्षा फॉर्म और सारी चीजों को कर सकते हैं। 27 दिसंबर ये डेट याद रखिए, इसके पहले अपना सारा प्रोसेस कंप्लीट करिए, परीक्षा फॉर्म भरने का हो या फिर निर्धारित शुल्क जमा करने का हो, तो इसको आप क्लियर कर लीजिए। कोई भी आपको डाउट है तो आप कमेंट करिए, वीडियो आपको कैसा लगा, ये खबर आपको कैसी लगी आप कमेंट में हमें बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साथ में डिस्क्रिप्शन में दिए गए पूरी खबर जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करिए और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए, जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all, नमस्कार।